वैल्कम टू माई चैनल आज हम बनाएंगे आलू की दही वाली चार्ट जो बहुती आसाने बनाने में तो इसके लिए हमने उबले हुए आलू को लेना है और उनके पीस कर लिए है आप चाहेंट आलू को फ्राई भी कर सकते हैं यहां मैंने आलू को फ्राई नहीं किया है इसमें हमने दही आइड कर दी अपना दही आइड करने के बाद इसमें हम डालेंगे अपने मसाले इसमें हम डालेंगे अपना नमक, सफेद नमक, काला नमक इसमें डालेंगे चाट मसाला लाल मिर्ची पॉर्डर डालेंगे इसमें कटारों की मीठी चटनी इमली की चटनी जो जिसे बोलते हैं ये वो चटनी डालेंगे इसमें फिर डालेंगे इसमें अपनी हरी मिर्च की खटी चटनी इसमें डाल देंगे हम अपनी आलू बुजिया या कोई भी अपना नमकीन पापड़ी कुछ भी डाल सकते है या मैंने आलू बुजिया डाल दिये इस पे हम इसे हरे दनिये से गार्णिश कर लेंगे और ये हमारी आलू की दई वाली चाट तयार हो गई है सर्व के लिए थैंक यू